I just have been busy with my kids to be honest, I've been busy with my children फर्दीन खान और उनकी वाइफ नताशा माधवानी के सेपरेशन की खबरों के बीच ट्विस्ट बन कर आ गया है फर्दीन का एक वाइरल वीडियो वीडियो में फर्दीन वाइफ और किद्स को बता रहे है अपनी दुनिया जिसकी वजह से फर्दीन खान इतने साल रहे बॉलिवुट से दूर I just have been busy with my kids to be honest Yes, you heard it right तो क्या वाइरल वीडियो सामने आने के बाद दोनों के डिवोस का चैप्टर हो गया है क्लोस Well, ये तो स्टोरी में आब आगे देखेंगे ही साथ ही हम आपको ये भी दिखाएंगे कि लंडन में रह रही मुम्तास की डॉर्टर नताशा और मुंबई में रह रहे फर्दीन की मैरिड लाइफ में क्या अब बची है कोई उमीद? एक तरफ खबर है कि फर्दीन खान मुंबई में अकेले है और उनकी वाइफ नताशा रह रही है लंडन में तो दूसरी तरफ डिवोस की खबरों के बीच फर्दीन का एक ओल्ड विडियो वाइरल हो गया है जिसमें वो अपनी वाइफ और किद्स को सेंटर ओफ इस वर्ल बता रहे है रिपोर्टिडली फर्दीन का ये विडियो येर 2020 में दिये गए एक इंटरव्यू का हिस्सा है विडियो में फर्दीन कहते नजर आ रहे हैं कि वो अपनी फैमली को टाइम देने की वजह से फिल्मों से दूर है सोसिस की माने तो लगभग एक साल से फर्दीन खान और उनकी वाइफ नताशा अलग अलग रहे हैं दोनों के बीच ऐसा क्या हुआ जिसकी वजह से बात सेपरेशन तक पहुँच गई ये तो फिल्हाल पता नहीं चला है पर इतना जरूर है कि एमिकेबली दोनों ही सेपरेशन की राह पर आगे बढ़ चुके हैं बता दे कि फर्दीन खान और नताशा मादवानी 2005 में शादे के बंधन में बंधे थे फर्दीन और नताशा के स्टार स्टाड़ेट वेडिंग सेलिबरेशन में शामिल हुआ था पूरा का पूरा बॉलिवूड वेल फिरोस खान के बेटे और मुम्तास की बेटी की शादी में कैसे ना जुटते इंडस्ट्री के सभी जगमगाते सितारे वर्क फ्रंट की बात करें तो फर्दीन खान जल्द ही रितेश देशमुक के साथ अपकमिंग फिल्म विस्पोर्ट से कमबैक करने जा रहे है